एक मजबूत जिम्मेदारी हम सभी के ऊपर है। आदरणीय सभापति जी, मुझे विश्वास है।
EPS पेंशनर्स के लिए बड़ी खबर, मोदी सरकार का बड़ा ऐलान। पेंशनर्स ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने हमारी समस्या के समाधान के लिए आंदोलन कर रहे नायक अशोक राउत को दो दो बार आश्वासन दे चुके हैं। EPS 95 न्यूनतम पेंशन को लेकर तरह तरह की बात की जा रही है। लोकसभा चुनाव से पहले पेंशनर्स को लाभ मिलेगा या नहीं, देखिए ताजा रिपोर्ट।
EPS पेंशनर्स के लिए अर्जेंट खबर, सरकार का पेंशनर्स को शानदार सौगात। अगर आपकी उम्र अट्ठावन साल से अधिक है तो आपको EPS Pension बढ़ोतरी का फायदा मिलेगा।
नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। EPS 95 Pension धारकों की पेंशन को लेकर बहुत ही बड़ी खबर आ चुकी है। क्या EPFO के नए कैलकुलेशन नियमों से घटा देंगे पेंशन? और समझिए इसको लेकर आखिर पूरा नया गणित क्या है। आपकी EPS Pension का कैलकुलेशन को लेकर बहुत ही बड़ी खबर देखने को मिली है, जिसके अनुसार नया कैलकुलेशन का नियम मिला है। उस नियम के अनुसार क्या है, आपकी पेंशन में बढ़ोतरी को लेकर फैसला, क्या बढ़ेगी पेंशन या फिर घटा देंगे आपकी पेंशन। तो उस, उसको लेकर जो संपूर्ण आज दिन भर की महत्वपूर्ण आपके लिए अपडेट देखने को मिली है, जो कि EPS के सभी पैंसठ लाख पेंशन धारक हैं, उनको जाना बहुत ही जरूरी है। इसकी क्या सरकार से आधिकारिक घोषणा हुई है, EPFO से हुई है, सुप्रीम कोर्ट से हुई, इन तमाम महत्वपूर्ण जानकारी को वीडियो में आगे बताने वाले हैं। तो इस सब वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। और अभी तक आप इसी चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO की हायर पेंशन कैलकुलेशन के लिए नए नियम बनाने के बारे में सोच रहा है, यानी कि EPFO नए नियम बनाने के बारे में सोच रहा है हायर पेंशन को लेकर। इसके कारण ही कर्मचारी पेंशन स्कीम यानी कि EPS 95 Pension के मेंबर्स के लिए पेंशन घटाने की आशंका बनी है। इसमें तीस से चालीस फीसदी तक की पेंशन में कमी आ सकती है। पेंशन के कैलकुलेशन का नया जो नियम है प्रोरेट, जिसमें बेस्ट है, जिसमें ये यानी कि नियम को लेकर बताया जा रहा है, जिसके बाद क्या आपको पेंशन में बढ़ोतरी मिलेगी या फिर आपकी पेंशन घटेगी, तो उसको लेकर क्या फैसला है। न्यू नियम जो आपके बताए जा रहे हैं उसके अनुसार आपको पेंशन कितनी मिलेगी, क्या इसकी क्या सरकार से और EPFO से आधिकारिक घोषणा हुई है या फिर यह जानकारी किस हद तक आपके लिए सही होने वाली है, इसकी पुष्टि आगे वीडियो में आपको विस्तार से जानकारी के रूप में देखने को मिलेगी। पेंशन कैलकुलेशन के नए नियमों पर विचार कर रहा है EPFO, खास तरह के जो प्रो रेट कैलकुलेशन पर आधारित है ये नए नियम, तो EPS 95 पेंशनर्स के लिए पेंशन में तीस से चालीस फीसदी कमी आने की आशंका बताई जा रही है। यानी कि नए नियम और नए कैलकुलेशन का सिस्टम है जिसके अंदर आपकी जो पेंशन है जिसमें तीस से चालीस फीसदी की कमी आ सकती है, इस तरह की आशंका बताई जा रही है। तो क्या आपकी पेंशन में कमी आने वाली है या फिर आपकी पेंशन बढ़ेगी? EPFO कैलकुलेशन को लेकर क्या है नियम, तो कर्मचारी पेंशन स्कीम के आवेदकों को बड़ा झटका लग सकता है। मीडिया रिपोर्ट से पता चलता है कि EPFO हायर पेंशन कैलकुलेशन के लिए नए नियम पर विचार कर रहे हैं। प्रोरेट यानी कि जो प्रोरेटा कैलकुलेशन पर आधारित यह नियम EPS 95 मेंबर्स के लिए पेंशन में संभावित रूप से तीस से चालीस फीसदी की कमी ला सकते हैं। हेड पीवी मूर्ति ने इस बात को यानी कि पुष्टि के लिए की है कि हायर पेंशन का विकल्प चुनने वाले कर्मचारियों की सेवा अवधि दो भागों में विभाजित किया गया है।
हालाँकि EPFO ने आधिकारिक तौर पर इस नए तरीके पर कुछ भी नहीं कहा है, यानी कि न इसके बारे में कोई सर्कुलर जारी किया है। तो आपको बता दें कि यह जानकारी इस तरह की बताई जा रही है कि आपकी जो पेंशन में तीस से चालीस फ़ीसदी कमी होगी, जो यानी कि नया यह सिस्टम है कैलकुलेशन का, जिसके अनुसार, लेकिन इसकी EPFO ने आधिकारिक घोषणा नहीं की है और नहीं कोई ऐसा EPFO ने सर्कुलर जारी किया है। यह मीडिया रिपोर्ट के अनुसार आ रही है। अगर इस अपडेट के अनुसार देखा जाए तो क्या आपकी पेंशन पर कितना असर पड़ेगा? तो हायर पेंशन के लिए प्रो रेटा कैलकुलेशन मुख्य रूप से उन मेंबर्स को प्रभावित करेगा जो भी अभी काम कर रहे हैं या फिर एक सितंबर 2014 को या उसके बाद रिटायर्ड हो चुके हैं। औसत पेंशन के वेतन की गणना के लिए उनकी सेवा अवधि को दो भागों में विभाजित किया जाएगा। पहले भाग में 16 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे की जो यानी से लेकर के 31 अगस्त 2014 तक की अवधि को शामिल है। दूसरे भाग में 1 सितंबर 2014 से सेवानिवृत्ति की तारीख तक की अवधि शामिल है। पहले भाग के दौरान पिछले 60 महीनों के औसत वेतन को पेंशन कैलकुलेशन के लिए माना जाएगा। दूसरे भाग के लिए पिछले 60 महीनों के औसत वेतन का यानी कि 1 सितंबर 2014 से सेवानिवृत्ति की तारीख तक के औसत वेतन का तारीख जो 31 अगस्त 2019 से पहले है, पर इसको लेकर विचार किया जाएगा। ये दे जो पेंशन को अनुपातिक रूप से विभाजित किया जाएगा, फिर ये दो भागों में बांटा जाएगा। तो इस तरह का कहा जा रहा है आपकी पेंशन को लेकर, लेकिन इसकी आधिकारिक जो EPFO से घोषणा नहीं हुई है। ये बातें की जा रही है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार, लेकिन EPFO ने इसको लेकर ना तो कोई आधिकारिक घोषणा की है और न ही कोई सर्कुलर जारी किया है। तो पेंशन की रकम में कमी आने की क्या आशंका है? तो नए कैलकुलेशन के नियम से पेंशन की रकम में काफी कमी आने की आशंका है, जो कि इकतीस अगस्त 2014 से पहले EPS 95 Pension अंशदान में पेंशन वेतन सीमा छह हजार पाँच सौ रुपए तक सीमित था, जिससे कि एक सितंबर 2014 से अधिकतम ईपीएस अंशदान बढ़ाकर के पंद्रह हजार रुपये किया गया था। नए सदस्य जो है EPFO के, उनके नए वेतन सीमा तक योगदान कर सकते हैं, जबकि पुराने सदस्य अपने वास्तविक वेतन के आधार पर हायर कंट्रीब्यूशन की खातिर आवेदन के लिए एक सीमित विंडो थी, जिसमें इसमें कानूनी लड़ाई हुई। आखिरकार यह लड़ाई देश में सबसे बड़ी अदालत में पहुँच गई और सुप्रीम कोर्ट ने पुरानी जो पेंशन को लेकर भी मांग की जा रही कर्मचारी और सुप्रीम कोर्ट ने पुराने जो सदस्य है उनके पक्ष में फैसला सुनाया था, उन्हें हायर पेंशन के लिए आवेदन करने की अनुमति दी थी। हालाँकि प्रो रेटा कैलकुलेशन रूल से पेंशन राशि घटने की आशंका है, चूँकि जो सितंबर 2014 से पहले वेतन कम था, लिहाजा ज्यादातर लोगों के लिए पहली अवधि में औसत पेंशन योग्य वेतन बहुत कम होने के आसार है। अगर इस कम पेंशन के योग्य वेतन को प्रो रेटा आधार पर अंतिम EPS 95 Pension calculation में शामिल किया जाता है तो यह कैलकुलेशन जो आपका होगा ये कुल पेंशन का तीस से चालीस फीसदी तक पेंशन कम कर देगा। तो क्या हो सकता है कैलकुलेशन रूल में बदलाव का कारण? तो EPFO का यह नजरिया सुप्रीम कोर्ट के आदेश की भावना के विपरीत लगता है। शीर्ष अदालत ने कहा था कि 2014 के विकल्प का प्रयोग करने के लिए लगाई गई कट ऑफ अवधि अमान्य थी। फैसले ने भी सभी पात्र सदस्यों के हायर पेंशन के लिए आवेदन करने के अधिकार को बहाल, यानी कि आपको बता कि बहाल कर दिया था। पीवी मूर्ति का मानना कि हायर पेंशन कैलकुलेशन के लिए EPFO की ओर से अपनाया गया प्रोरेटा नजरिया सर्वोच्च न्यायालय के फैसले की भावना के अनुरूप नहीं है। ऐसा लगता है कि EPFO के वर्तमान कदम की मंशा पेंशन कैलकुलेशन नियम में बदलाव करके पेंशन राशि को अप्रत्यक्ष रूप से कम करना है। यह EPFO के कॉर्पस में अपर्याप्त धन के कारण हो सकता है। हायर पेंशन का विकल्प चुनने वाले सदस्य चिंतित है क्योंकि उन्हें मिलने वाली वास्तविक पेंशन की अपेक्षा काफी कम हो सकती है। तो ये जानकारी इस तरह की मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताई जा रही है, लेकिन EPFO ने इसकी कोई आधिकारिक घोषणा जारी नहीं की, न कोई सर्कुलर जारी किया है। EPFO ने अभी तक इस नए कैलकुलेशन नियम को अधिसूचित भी नहीं किया है। यह महत्वपूर्ण है कि हायर पेंशन के लिए आवेदन करने वाले सदस्य चिंतित।
यानी कि और है, उनको ये चिंताओं का सामना करे, उनके समाधान करे। अगर अधिसूचित होने पर नया तरीका सेवानिवृत्ति लोगों को नुकसान में डालता है तो सुप्रीम कोर्ट सहित उपयुक्त कानूनी मंचों पर इसे चुनौती दे सकते हैं। तो इस तरह की जानकारी आपकी EPS Pension को लेकर सामने आ रही है, लेकिन इसकी कोई आधिकारिक घोषणा सरकार से नहीं हुई है। यह जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बताई जा रही है कि इस नए कैलकुलेशन के अनुसार हायर पेंशन ले रहे जो कि 1 सितंबर 2014 के बाद की जो कर्मचारी पेंशनर्स है उनकी पेंशन को लेकर यह सिस्टम जो नया है वो जिसमें उनको यानी कि कम पेंशन मिल सकती है, लेकिन इसकी आधिकारिक घोषणा अभी तक नहीं हुई है। जानकारी सिर्फ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ही देखने को मिली है। आधिकारिक EPFO से ऐसी कोई सर्कुलर और अधिसूचना यानी तो अधिसूचना जारी नहीं हुई है। अगली बड़ी अपडेट आ रही है पुरानी पेंशन योजना को लेकर। कर्मचारियों के लिए आया बड़ा अपडेट, अब मिलेगा बड़ा लाभ कर्मचारियों को। जिस लाखों कर्मचारी पुरानी पेंशन योजना को लेकर काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने पुरानी पेंशन को लेकर एक बड़ा अपडेट जारी किया है। चलिए जानते हैं इस खबर को विस्तार से। पुरानी पेंशन की बहाली की लड़ाई अब अंतिम दौर की तरफ बढ़ रही है। अगर सरकार कर्मचारी की इस मांग को नहीं मानती है तो उस स्थिति में अनिश्चितकाल हड़ताल हो सकता है। कितने कर्मचारी अनिश्चितकाल हड़ताल के पक्ष में, ये पता लगाने के लिए केंद्र सरकार में दो बड़े विभाग रेलवे और रक्षा विभाग में स्ट्राइक बैलेट यानी कि मतदान कराया गया था और ओपीएस के लिए गठित नेशनल जो काउंसिल ऑफ एक्शन एनजेसी की संचालन समिति के राष्ट्रीय संयोजक एवं स्टाफ साइड की राष्ट्रीय परिषद की जेसीएम के सचिव शिव गोपाल मिश्रा ने कहा कि अब स्ट्राइक बैलेट का नतीजा आ गया है। रेलवे के 11 लाख कर्मचारी में से छियानवे फीसदी कर्मचारी ओपीएस लागू न करने की स्थिति में अनिश्चितकाल हड़ताल के पक्ष में। और इसके अलावा रक्षा विभाग के जो सिविल के 4 लाख कर्मचारियों में से सत्तानवे फीसदी कर्मचारी हड़ताल के पक्ष में हैं। यह मतदान पूरी तरह से निष्पक्ष तरीके से हुआ था। कर्मचारियों ने बिना किसी दबाव के कारण अपना जो कि मतदान डाला था। ज्वाइंट फोरम की बैठक में अनिश्चितकाल हड़ताल पर जाने के लिए निर्धारित तिथि भी घोषणा की जाएगी। यह स्ट्राइक बैलेट भी हुआ था जिसके अंदर भी कर्मचारियों ने जो अपना पेंशन को लेकर दम दिखाया था, लेकिन अब ओपीएस को लेकर सरकार ने पहले और आरबीआई ने भी पहले यानी कि साफ तौर पर कहा है कि ओपीएस की बहाली को लेकर सरकार के पास कोई प्रस्ताव यानी कि लंबित नहीं है, लेकिन कर्मचारियों की मांग दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही। तो क्या आपकी ओपीएस बहाल होगी या फिर एनपीएस में संशोधन होगा, तो इसको लेकर कोई आधिकारिक घोषणा सरकार से जारी नहीं हुई है। तो ये जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस तरह की बताई जा रही है कि आपकी पेंशन में संशोधन हो सकता है, ओपीएस बहाल हो सकती है, लेकिन इसकी कोई आधिकारिक सरकार से घोषणा नहीं हुई है कि आखिर आपकी पेंशन अब ओपीएस होगी बहाल या फिर एनपीएस में संशोधन होगा। ये फिलहाल का तो ये मामला विचाराधीन है। 18 साल बाद रिटायर्ड हुए कर्मचारी को मिलती है इतनी पेंशन। तो उससे गोपाल मिश्रा ने बताया कि एनपीएस में जो कर्मचारी है उनको पेंशन मिल रही है, उतनी तो बुढ़ापा पेंशन ही है। कर्मचारी ने कहा कि देश में सरकारी कर्मचारी पेंशन उसके परिवार और रिश्तेदारों को मिलाकर यह संख्या 10 करोड़ के पार पहुंच जाती है। अगर ओपीएस लागू नहीं होता है तो लोकसभा चुनाव में भाजपा को राजनीतिक नुकसान झेलना होगा। कांग्रेस पार्टी ने ओपीएस को अपने चुनावी एजेंडे में शामिल किया है। कर्नाटक हिमाचल प्रदेश की जीत में ओपीएस की बड़ी भूमिका। अठारह साल यानी कि बाद रिटायर्ड हो रहे हैं तो उन्हें क्या मिला है? कर्मचारियों को एनपीएस में यानी कि दो हजार चार सौ सत्रह रुपए की मासिक पेंशन मिलती है। दूसरी ओर दो हजार पाँच।
सौ छह रुपए की पेंशन और तीसरे कर्मचारी को चार हज़ार नौ सौ रुपए की प्रति माह पेंशन मिलती है। अगर यही कर्मचारी पुरानी पेंशन व्यवस्था के दायरे में होते तो उन्हें कम से कम पेंशन क्रमशः पंद्रह हज़ार दो सौ पचास और सत्रह हज़ार एक सौ पचास रुपए के रूप में मिलती है, या फिर अड़तालीस या फिर आपको अट्ठाईस हज़ार यानी कि चार सौ पचास रुपये में ये पेंशन के रूप में यानी कि पैसे मिलते थे। लेकिन फ़िलहाल इसकी कोई आधिकारिक घोषणा सरकार ने फ़िलहाल इस मामलों को लेकर नहीं की है। साथ ही मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ऐसे भी जानकारी देखने को मिल रही है कि आपकी जो चौदह फ़ीसदी का सरकार योगदान करती है, जिसे चौबीस फ़ीसदी तक बढ़ाने का कोई यानी कि फ़ायदा पेंशनर्स को नहीं होगा। इस तरह की जानकारी मिलती है कि आपका योगदान है जो आप दस फ़ीसदी का करते हैं, सरकार चौदह फ़ीसदी के फ़िलहाल योगदान करती है, उसे बढ़ाकर के चौबीस फ़ीसदी किया जा सकता है, लेकिन इसकी आधिकारिक घोषणा अभी तक नहीं हुई। तो इस तरह की आज दिन भर के लिए आपके लिए ओपीएस और EPS Pension जुड़ी अपडेट होने वाले नई अपडेट के लिए चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा।